हेलो साथियों, सिपरी का नाम आप सभी लोगों ने सुना होगा और सिपरी ने अभी अपनी एक रिपोर्ट दी है मेरे दोस्तों। सिपरी ने अपनी रिपोर्ट में क्या कहा है कि दोस्तों जो अपना प्यारा भारत है वो सबसे ज्यादा आर्म इंपोर्ट करने वाली कंट्री बन गया है। मतलब अपने भारत में सबसे ज्यादा आर्म इंपोर्ट होते हैं मेरे दोस्तों। आर्म इंपोर्ट तो हो ही रहे हैं, जैसे जैसे हम दूसरी आर्म्स वगैरह को खरीदते जा रहे हैं पाकिस्तान डरता जा रहा है। तो कहीं ये पाकिस्तान को डराने के लिए तो नहीं, उस पर चलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो वैसे ही डर जाएगा। तो चलिएगा बात कर लेते हैं अब सीरियस नोट पे कि भैया सिपरी की रिपोर्ट का नाम क्या है। तो trends in international arm transfer 2021 की ये रिपोर्ट है। ये जो रिपोर्ट है इसके अंदर कब तक का डेटा कवर किया गया है? तो दोस्तों 2017 से हमारा 2021 तक का डेटा इसके अंदर कवर है दोस्तों। जब हम बात करते हैं किसकी, सिपरी की, तो India जो है लार्जेस्ट इंपोर्टर बन गया है 2017 से 21 के बीच में। ऐसा कौन कह रहा है? सिपरी की रिपोर्ट कह रही है मेरे दोस्तों, याद रखेंगे। उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो सिपरी की फुल फॉर्म कई बार आपसे पेपर में पूछी जा सकती है, पूछा जा सकता है हेडक्वार्टर कहां पर है, तो हेडक्वार्टर स्वीडन में है, स्टॉकहोम में है। तो Stockholm International Peace Research Institute, Stockholm International Peace Research Institute जो इस वाले डेटा को मेरे दोस्तों देता है। अब चलिए अब बात करते हैं कि भारत ने कहां कहां से डेटा या कहां कहां से मेरे दोस्तों भारत कितना मेरे दोस्तों इंपोर्ट कर रहा है और एक्सपोर्ट करने के मामले में भारत कौन से नंबर पर है। तो सबसे पहले Stockholm International Peace Research Institute है, इनकी रिपोर्ट आई है नवीनतम रिपोर्ट में 2017 से 2021 का डेटा कवर किया गया है। वहां पे देखने में पता लगता है कि भारत जो है पिचासी परसेंट अपनी चीजें केवल तीन ही कंट्रियों से लेता है। पिचासी परसेंट चीजें भारत की तीन कंट्रियों से आती हैं, जिसमें सबसे पहला नाम आता है रशिया का मेरे दोस्तों, दूसरा नाम आता है किसका, फ्रांस का आता है, और तीसरा नाम आता है यूएसए का। यहां पे देखने पे पता लगता है कि 46 परसेंट जो चीजें हैं भारत ने, मतलब 46 परसेंट जो मामला है भारत का वो कहां से, रशिया से आया है, व्लादिमीर पुतिन से मेरे दोस्तों। जब हम फ्रांस के बारे में चर्चा करेंगे तो फ्रांस से 27 परसेंट मामला हमारा फ्रांस से आया है और यूएसए हमारा तीसरे नंबर पर है, जहां से हमने 12 परसेंट चीजों को मेरे दोस्तों लिया है। तो इंपोर्ट करने के मामले में भारत में ये तीन कंट्री जो हैं वो सबसे आगे हैं, रशिया, फ्रांस और यूएसए दोस्तों। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो क्या सबसे ज्यादा इंपोर्ट भारत करता है? बिल्कुल करता है। उसके बाद किसका नंबर आता है? तो पहले नंबर पर जो अपना प्यारा भारत है वो सबसे ज्यादा इंपोर्ट करता है। भारत के बाद मेरे दोस्तों जो नंबर आता है वो आता है सऊदी अरेबिया का। किसका नंबर आता है?
तो वो नंबर आता है हमारा भारत हो गया, सऊदी अरेबिया हो गया, उसके बाद हमारा आता है इजिप्ट का नंबर आता है भैया, किसका? इजिप्ट का। तो तीसरे नंबर पर इजिप्ट आ जाता है। चौथे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया है भाई, कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया है। और पांचवें नंबर पर चाइना है। तो ये टॉप फाइव इंपोर्टर हैं, जिसमें भारत सबसे पहले है, उसके बाद सऊदी अरेबिया, उसके बाद इजिप्ट है, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया है, उसके बाद हमारा चाइना है। दोस्तों अगर आपसे पूछा जाएगा कि सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट कौन करता है, तो सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करता है यूएसए। यूएसए जो है एक्सपोर्ट करने के मामले में नंबर वन है दोस्तों। नंबर दो पर रशिया आ जाता है, नंबर तीन पर हमारा फ्रांस आ जाता है, नंबर चार पर जो है चाइना आ जाता है और नंबर पांच पर जर्मनी आ जाता है। तो ये टॉप फाइव एक्सपोर्टर हैं। टॉप फाइव इंपोर्टर पता लग गए, जिसमें मैंने आपको सारे के सारे बताए, India बताया, सऊदी अरेबिया, इजिप्ट बताया, ऑस्ट्रेलिया, चाइना। अगर हम एक्सपोर्टर की बात करेंगे तो सबसे पहले यूएसए है, उसके बाद रशिया है, देन फ्रांस है, देन चाइना है और देन हमारा जर्मनी है। भारत एक्सपोर्ट करने के मामले में कौन से नंबर पर है? तो भारत एक्सपोर्ट करने के मामले में तेईसवें नंबर पर है। कौन से नंबर पर है? तेईसवें नंबर पर है। तो ये सारी की सारी चीजें सिपरी की रिपोर्ट में बताई गई हैं, यहां से आपको चीजें बन सकती हैं और पता भी होनी चाहिए। अगली वीडियो में मैं आपको मिलूंगा तो मैं आपको बताऊंगा कि भारत यूएसए से कौन सी चीजों को इंपोर्ट करता है, रसिया से कौन सी चीजों को इंपोर्ट करता है और फ्रांस से कौन सी चीजों को इंपोर्ट करता है। अगली वीडियो इस पर होगी। सेशन समझ में आया हो या पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हैं अपने दूसरे सभी साथियों के बीच में। आप मुझे कमेंट करके बताओगे कि हमारी तीनों जो सेना है उनके प्रमुखों के नाम क्या है। कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट करिएगा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए tata bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।